तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 4 सितंबर की, साथ ही में दिन है रविवार का, वहीं हिंदी तारीख है शुक्लाष्टमी और महीना चल रहा है भाद्रपद का। तो आज दिन भर के मुख्य समाचार हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। देखें पहली खबर, UP में पाकिस्तानी कहकर मुस्लिम युवकों की की गई पिटाई, नशे में धुत आरोपियों ने इमाम और फेरी वाले से धार्मिक नारे लगवाए, अब दोनों को कर लिया गया है गिरफ्तार। जी हाँ, UP के गाजियाबाद में दो मुस्लिम युवकों की पिटाई का एक वीडियो सामने आया है। जानकारी के मुताबिक नशे में धुत दो युवकों ने इन्हें रोककर पाकिस्तानी और बम धमाकों की साजिश करने वाला कहकर पिटाई कर दी। हालांकि गनीमत ये रही कि आसपास के लोगों ने बचा लिया। आरोपियों के नाम सनी और सचिन है। अब पुलिस ने इन पर धार्मिक भावनाएं भड़काने का केस दर्ज करके इन्हें गिरफ्तार कर लिया है। बताया गया है ये घटना मोदी नगर के सोंदा इलाके में बीते गुरुवार को हुई। देखें अगली खबर, बदायूं की मस्जिद पे ज्ञानवापी जैसा किया गया दावा, हिंदू पक्ष ने कहा महादेव का मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई। इस मामले में अब कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में वाराणसी की ज्ञानवापी मस्जिद के बाद अब बदायूं की जामा मस्जिद में नीलकंठ महादेव मंदिर होने का दावा किया गया है। जानकारी के मुताबिक अखिल भारतीय हिंदू महासभा ने बीते शुक्रवार को बदायूं सिविल कोर्ट में इसे लेकर एक याचिका दाखिल की है। कोर्ट ने याचिका सुनवाई के लिए स्वीकार भी कर ली है। बताया गया है इस केस पे सुनवाई आने वाले 15 सितंबर को होगी। कोर्ट ने इस मामले में जामा मस्जिद की इंतजामिया समिति, सुन्नी वक्फ बोर्ड, पुरातत्व विभाग, साथ ही केंद्र सरकार, UP सरकार और बदायूं जिला मजिस्ट्रेट और प्रमुख सचिव को जवाब दाखिल करने के लिए कहा है। वहीं इस मामले में मुस्लिम पक्ष के वकील का कहना है कि हिंदू पक्ष के पास याचिका के समर्थन में कोई सबूत नहीं है। देखें अगली खबर, मणिपुर में नीतीश कुमार की पार्टी में हुई बड़ी बगावत, जेडीयू के छह में से पांच विधायक बीजेपी में हुए शामिल। ये सभी विधायक पार्टी का एनडीए गठबंधन छोड़ने के फैसले से नाराज हैं। जी हां, पटना में बीते शनिवार को जेडीयू की होने वाली राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से पहले पार्टी को एक तगड़ा झटका लगा। जानकारी के मुताबिक मणिपुर में जेडीयू के छह में से पांच विधायकों ने पाला बदल लिया। सभी अब भाजपा में शामिल हो गए हैं। इनमें पहले हैं के जयकिशन, दूसरे हैं एन सनाते, तीसरे हैं मोहम्मद अशबउद्दीन, चौथे हैं पूर्व पुलिस महानिदेशक ए एम खाउटे, वहीं पांचवें विधायक है अरुण कुमार। देखें अगली खबर, नासा के मून मिशन की लॉन्चिंग फिर टली। रात ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट पे उड़ान भरने वाला था रॉकेट, तकनीकी गड़बड़ी दूर नहीं हो सकी है। जी हाँ, अमेरिकी स्पेस एजेंसी यानी कि नासा ने अपने मून मिशन आर्टेमिस वन की लॉन्चिंग फिर टाल दी है। रॉकेट को 3 सितंबर को रात ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट पर उड़ान भरनी थी। आपको बता दें इससे पहले एक और बार बीते 29 अगस्त को रॉकेट के 4 में से तीसरे इंजन में आई तकनीकी गड़बड़ी और खराब मौसम की वजह से इसकी लॉन्चिंग टाली गई थी। दोस्तों आपको बता दें अमेरिका तिरपन साल के बाद अपने मून मिशन आर्टेमिस के जरिए इंसानों को चांद पर एक बार फिर से भेजने की तैयारी कर रही है। आर्टेमिस वन नाम का ये मिशन इसी दिशा में पहला कदम है। आपको बता दें ये मेन मिशन के लिए एक टेस्ट फ्लाइट है जिसमें किसी अंतरिक्ष यात्री को नहीं भेजा जाएगा। बताया गया इस फ्लाइट के साथ वैज्ञानिकों का लक्ष्य ये जानना है कि अंतरिक्ष यात्रियों के लिए चांद के आसपास सही हालात हैं या नहीं, साथ ही क्या एस्ट्रोनॉट चांद पे जाने के बाद पृथ्वी पे सही सलामत लौट पाएंगे या नहीं।
देखें अगली खबर। सोनाली फोगाट के पीए सुधीर का कबूलनामा, बोला गोवा में कोई शूटिंग नहीं थी, मैंने ही सोनाली फोगाट को मारा। जी हां, सोनाली फोगाट हत्याकांड के मुख्य आरोपी सुधीर सांगवान ने रिमांड के दौरान अपना जुर्म कबूल कर लिया है। साथ ही आरोपी ने हत्या की साजिश रचने की भी बात कबूली है। बताया गया है गोवा पुलिस के एक सूत्र ने ये जानकारी दी है। हालांकि गोवा के डीजीपी जसपाल सिंह ने इस बात से इनकार किया है। उनका कहना है कि ऐसी जानकारी होगी तो मीडिया को बता दिया जाएगा। अगली खबर पे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। अगर आप लाइक और शेयर करते हैं तो हमें आपके लिए वीडियो बनाने में और ज्यादा हौसला मिलता है। देखें अगली खबर। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नोरा फतेही से चौथी बार की गई पूछताछ। अब Delhi पुलिस ने छह घंटे में पचास सवाल पूछे। इसी दौरान नोरा फतेही बोली कि जैकलिन के साथ मेरा कोई कनेक्शन नहीं है। जी हां, ठग सुकेश चंद्रशेखर से जुड़े 200 करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग के केस में एक्ट्रेस नोरा फतेही से Delhi पुलिस ने बीते शुक्रवार को पहली बार पूछताछ की। जानकारी के मुताबिक उनसे छह घंटे में करीब पचास सवाल किए गए। सवालों में सुकेश से आपने गिफ्ट कब लिए, आप उनसे कहाँ मिली, इस तरह के कई सवाल पूछे गए। सूत्रों के मुताबिक पूरी पूछताछ में नोरा फतेही ने सहयोग किया है। साथ ही आपको बता दें, इससे पहले इसी केस में ईडी एक्ट्रेस से तीन बार पूछताछ कर चुकी है। सूत्रों के मुताबिक नोरा फतेही ने कहा कि मैं सुकेश की पत्नी से नेल आउट फंक्शन में मिली थी, यही उन्होंने मुझे एक बीएमडब्ल्यू कार गिफ्ट की थी। मैं दोनों की क्रिमिनल हिस्ट्री के बारे में नहीं जानती थी। इसके साथ ही नोरा ने कहा कि मेरा जैकलिन के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। वहीं एक और जानकारी आई है जिसमें ये बताया गया है कि अब Delhi पुलिस ने जैकलिन फर्नांडिस को बारह सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया है। देखें अगली खबर। फाइव जी के लिए अभी नए साल का करना होगा इंतजार, वो भी सबसे पहले दस शहरों में शुरू होगी ये सर्विस। जी हाँ, देश में फाइव जी सेवाओं का मजा लेने वाले लोगों को साल दो हज़ार तेईस का इंतजार करना पड़ सकता है। दूरसंचार उपकरण निर्माताओं का कहना है कि टॉप दस शहरों में फाइव जी नेटवर्क सेवाओं का उपयुक्त कवरेज तैयार करने में छह से आठ महीने लग सकते हैं। दूरसंचार कंपनियां जिन टॉप शहरों में फाइव जी सेवाएं शुरू करने की तैयारी कर रही हैं, इनमें Delhi, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद शामिल है। देखें अगली खबर। चाइनीज लोन ऐप केस में ईडी का बड़ा एक्शन। पेटीएम, रेजर पे और कैश फ्री के छह ऑफिसों पे की गई रेड, सत्रह करोड़ रुपए किए गए जब्त। जी हाँ, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी कि ईडी ने बीते शनिवार को पेमेंट गेटवे पेटीएम, साथ ही में रेजर पे और कैश फ्री के बेंगलुरु ऑफिस पे छापेमारी की। इन तीनों कंपनियों के ऑफिसों में ईडी ने ये छापेमारी चीन लोन ऐप मामले में की है। जानकारी के मुताबिक ईडी ने चाइना के लोगों के जरिए गैरकानूनी स्टैंड स्मार्टफोन बेस्ड लोन के खिलाफ चल रही जांच के तहत इन तीनों कंपनियों पर ये एक्शन लिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तीनों कंपनियों के बेंगलुरु स्थित छह ठिकानों पर ये छापेमारी की गई। इसी दौरान सत्रह करोड़ रुपए जब्त किए गए। देखें अगली खबर। गुजरात में लव जिहाद के खिलाफ किया गया प्रदर्शन। डीसा में ग्यारह हिंदू संगठन सड़कों पर उतरे, भीड़ को काबू करने के लिए पुलिस ने बरसाई लाठियां। जी हां, गुजरात में बनासकांठा जिले के डीसा शहर में बीते शनिवार को ग्यारह हिंदू संगठनों ने लव जिहाद के खिलाफ रैली निकाली, जिसमें पंद्रह हजार से ज्यादा लोग शामिल हुए। जैसे ही रैली हीरा बाजार पहुंची तो भीड़ बेकाबू हो गई। इसे कंट्रोल करने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। इसमें कुछ लोगों को चोटें आई हैं। इलाके में तनाव को देखते हुए शहर में भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। जानकारी के मुताबिक हिंदू संगठनों का आरोप है कि बीते दिनों डीसा तहसील के मालगढ़ गांव में लव जिहाद के कारण एक लड़की के पिता ने जहर खाकर जान देने की कोशिश की। देखें अगली खबर। तैयार हो चुका है सेंट्रल विस्टा का नया रूप, आप भी पिक्चरों में देख लीजिए। PM Modi करेंगे इसका उद्घाटन।
जी हाँ, विजय चौक से इंडिया गेट तक नए रंग रूप में तैयार हुए सेंट्रल विस्टा एवेन्यू का उद्घाटन अगले सप्ताह होने वाला है। बताया गया है आने वाले गुरुवार को PM Modi इसका उद्घाटन कर सकते हैं। इसी दौरान PM Modi नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का भी अनावरण कर सकते हैं, जिसे इंडिया गेट के पीछे छत्र में स्थापित किया जाएगा। आइए देखें अगली खबर में मौसम का ताज़ा अपडेट, यानी कि आज 4 सितंबर 2022 को देश भर में कैसा रहेगा मौसम का हाल। मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम का पूर्वानुमान। जी हाँ, मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान यानी कि आज रविवार को असम में, मेघालय में, अरुणाचल प्रदेश में, साथ ही उप हिमालय पश्चिम बंगाल में, सिक्किम में और Bihar के उत्तरी हिस्सों में, साथ ही लक्षद्वीप के कुछ हिस्सों में, साथ ही अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। हालांकि इन राज्यों में कुछ जगहों पर भारी से भी ज्यादा भारी बारिश यानी कि मूसलाधार बारिश की भी चेतावनी जारी की गई है। इसके अलावा भी उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, साथ ही जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इसके अलावा भी महाराष्ट्र में, छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में, साथ ही उड़ीसा के भी कुछ हिस्सों में आज हल्की बारिश देखी जा सकती है। देखें अगली खबर। गणेश भक्त मुस्लिम महिला के खिलाफ जारी किया गया फतवा। अलीगढ़ में भाजपा नेता सालों से कर रही है स्थापना। फतवे के आने के बाद कहा कि ये लोग देश का भला नहीं चाहते। जी हाँ, अलीगढ़ में भाजपा नेता रूबी आसिफ खान के खिलाफ फतवा जारी हुआ है। शहर के मौलाना का कहना है कि दूसरे धर्म की इबादत करने वाले काफिर हैं। हालांकि अब इस पर रूबी खान ने पलटवार किया है और कहा है कि जो मौलाना और मौलवी फतवा जारी कर रहे हैं वो जिहादी और उग्रवादी हैं। आपको बता दें, रूबी ने तीन दिन पहले अपने घर में गणेश प्रतिमा स्थापित की थी। इसके बाद से ही विवाद शुरू हो गया। देखें अगली खबर। बीजेपी विधायक ने की महिला से बदसलूकी, एमएलए ने अपशब्द भी कहे, साथ ही पुलिस की हिरासत में भी भेज दिया। दीवार गिराने के खिलाफ शिकायत करने गई थी महिला। जी हां, कर्नाटका के बेंगलुरु में एक महिला से भाजपा विधायक की बदसलूकी का वीडियो वायरल हो रहा है। इसकी एक झलक आप भी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। इसमें बीजेपी एमएलए अरविंद लिम्बावली एक महिला को डांटते और अपशब्द कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। बताया गया है कि महिला बीते शुक्रवार को अपने बिल्डिंग की दीवार गिराने की शिकायत करने विधायक के पास पहुंची थी। महिला ने विधायक को आवेदन देने की कोशिश की, इस पर लिम्बावली भड़क उठे और महिला के हाथ से आवेदन भी छीन लिया। बताया गया है कि एमएलए साहब यहीं पे नहीं रुके, बल्कि पुलिस से महिला को हिरासत में लेने के लिए कहा और पुलिस उसे थाने ले भी गई, जहां उस पर सरकारी काम में बाधा डालने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई। देखें अगली खबर। पत्नी की हो चुकी है मौत, मनदीप को देखकर बहका। टोहाना में चलती ट्रेन से महिला को फेंकने वाला आरोपी बोला कि महिला को अकेली देखकर रहा नहीं गया। जी हां, हरियाणा के फतेहाबाद के टोहाना में छेड़छाड़ का विरोध करने पर महिला मनदीप कौर को चलती ट्रेन से धक्का देने के बाद रेलवे डिपार्टमेंट में हड़कंप है। जानकारी के मुताबिक ट्रेनों में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर अब Delhi में मंथन होगा। इसी बीच आरोपी कालवन निवासी संदीप को रेलवे पुलिस तीन दिन की रिमांड पर लेगी। कहा जा रहा है कि आरोपी की पत्नी की मौत हो चुकी है, साथ ही वो शराब के नशे में अकेली महिला को देखकर बहक गया था। डीएसपी ने बताया कि छेड़छाड़ के दौरान जब महिला ने विरोध किया तो आरोपी ने पकड़े जाने के डर से महिला को धक्का मार दिया। संदीप के धक्का देने के बाद मनदीप कौर खिड़की पर लटक गई।
जान बचाने के प्रयास के दौरान महिला का सिर खंभे से टकराया। इसी की वजह से मनदीप कौर की दर्दनाक मौत हो गई। देखें अगली खबर। अब एक साथ दो कोर्स कर सकेंगे स्टूडेंट्स। साथ ही कोर्स को छोड़ने के बाद फिर उसी में पढ़ने की मिलेगी छूट। जी हाँ, यूजीसी ने बीते शुक्रवार को नई गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके मुताबिक देश के हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में सभी कोर्स किए जा सकेंगे। साथ ही सिंगल डोमेन के इंस्टीट्यूट जैसे मैनेजमेंट या एजुकेशन या लॉ या इंजीनियरिंग के संस्थान मिलकर डिग्री दे सकेंगे। साथ ही कहा गया है छात्रों के पास मल्टीपल एंट्री एग्जिट यानी कि कई बार कोर्स में प्रवेश करने, छोड़ने और फिर उसी कोर्स की पढ़ाई करने में छूट होगी। दोस्तों, अगली खबर के बारे में बताने से पहले आपके लिए एक बड़ा सर्वे और एक बड़ा सवाल इसी खबर से जुड़ा हुआ। दोस्तों, आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि मौलानाओं की तरफ से रूबी नेता पे जो फतवा लगाया गया है, तो आपकी पर्सनल राय के हिसाब से क्या ये सही है, इस पर आपका क्या कहना है? वीडियो को पूरा देखने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में अपना जवाब जरूर लिखें। आपके दिए गए जवाब से काफी कुछ पता चलेगा। देखें अगली खबर। हाई स्कूल और इंटर पास कर चुके छात्रों को बड़ी राहत, प्रमाण पत्रों की डिजिटल कॉपी हुई मान्य। जी हाँ, डिजी लॉकर पर उपलब्ध केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के ऑनलाइन अंक पत्र, साथ ही पासिंग सर्टिफिकेट और माइग्रेशन भी अब कानूनी रूप से मान्य होंगे। सीबीएसई ने सभी उच्च शिक्षण संस्थानों से आग्रह किया है कि वो डिजिटल कॉपी को भी स्वीकार करें। आपको बता दें, कुछ विश्वविद्यालय और कॉलेज द्वारा छात्रों से अंक पत्र और माइग्रेशन की हार्ड कॉपी मांगे जाने की जानकारी मिलने पर सीबीएसई ने यह कदम उठाया है। देखिए अगली खबर। विशेष सुरक्षा और सरकारी बंगले में रहेंगे श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति गोटाबाया। सरकार विरोधी प्रदर्शनों के कारण अभी हाल ही में छोड़ दिया था देश। जी हां, श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे के स्वदेश लौटने पर सरकार ने उन्हें विशेष सुरक्षा और सरकारी बंगला उपलब्ध कराया है। आपको बता दें, भयंकर आर्थिक संकट से जूझ रहे श्रीलंका में सरकार विरोधी प्रदर्शनों के उग्र होने के बाद गोटाबाया ने तेरह जुलाई को देश छोड़ दिया था और वो मालदीव और सिंगापुर होते हुए थाईलैंड पहुंच गए थे। हालांकि देश छोड़ के भागने के बाद वो फिर लौट आए हैं। देखें अगली खबर। मंगल ग्रह पे है ऑक्सीजन बनाने वाले डिवाइस। जी हाँ, दुनिया भर के वैज्ञानिक सालों से मंगल ग्रह पे जीवन की संभावना ढूंढ रहे हैं। इसके लिए यहाँ ऑक्सीजन और पानी बनाने की कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है। दरअसल मार्स पे भेजे गए टोस्टर के आकार के एक डिवाइस ने पहली बार ऑक्सीजन बनाई है। आपको बता दें, इस डिवाइस का नाम मॉक्सी है। बताया गया है छोटे से डिवाइस ने अठारह महीने में एक छोटे से पेड़ जितनी ऑक्सीजन बनाई है। देखें अगली खबर। जल झूलनी एकादशी है आने वाले मंगलवार को। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार 6 सितंबर को गणेश जी के साथ ही विष्णु जी और मंगल देव की पूजा का है शुभ योग। जी आने वाले मंगलवार यानी कि 6 सितंबर को जल झूलनी एकादशी यानी कि डोल ग्यारह है। मान्यताओं के अनुसार ये भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी है। बताया गया है ये व्रत गणेश उत्सव के दिनों में आता है। इसी की वजह से इसका महत्व और ज्यादा बढ़ गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बताया जाता है कि एकादशी पे सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें, गणेश जी को जल चढ़ाएं, दूर्वा हार फूल अर्पित करें। साथ ही विष्णु जी की पूजा को लेकर बताया जाता है कि जो लोग एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें इसी दिन सुबह जल्दी उठ जाना चाहिए। स्नान करने के बाद घर के मंदिर में विष्णु जी की पूजा करनी चाहिए और व्रत का संकल्प लेना चाहिए। साथ ही मंगल पूजा को लेकर बताया गया है कि एकादशी और मंगलवार के योग में मंगल ग्रह की पूजा करें। मंगल की पूजा शिवलिंग के रूप में की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार शिवलिंग पर लाल गुलाल, लाल फूल, मसूर की दाल चढ़ाएं। इसके अलावा भी कई और काम किए जाते हैं। देखें अगली खबर। आज भारत और पाकिस्तान के बीच होगी भिड़ंत, देखने को मिलेगा हाई वोल्टेज मैच।
जी हाँ, एशिया कप में भारत और पाकिस्तान के बीच हाई वोल्टेज मैच आज रविवार को दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। दोनों टीमों आठ दिन में दूसरी बार आमने सामने होंगी। साथ ही सुपर फोर राउंड में भारत और पाकिस्तान का ये पहला मैच होगा। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम ग्रुप राउंड में दो मैच जीती थी। वहीं बाबर आजम यानी कि पाकिस्तानी टीम भारतीय समय अनुसार मैच के लिए टॉस शाम को सात बजे किया जाएगा। वहीं खेल की शुरुआत शाम के साढ़े सात बजे होगी। आप स्टार स्पोर्ट्स वन पे इस मैच को लाइव देख सकते हैं। तो दोस्तों, आज 4 सितंबर 2022 के यही मुख्य समाचार और बड़ी खबरें थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.